इसे अर्ध आर्द्र दक्षिणी मैदान कहते हैं। इसमें तीन ज़िले आते हैं, राजसमंद, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़। इसका ग्राह्य परीक्षण केंद्र चित्तौड़गढ़ है और यहाँ पर सिंचाई सबसे ज़्यादा तालाबों द्वारा होती है। इसमें वर्षा 50 से 90 सेंटीमीटर, यहाँ पर मुख्य रूप से मृदा लाल मृदा पाई जाती है और लाल मिट्टी के लाल रंग का प्रमुख कारण लोहा तत्व या लोहा ऑक्साइड है। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है मक्का का उत्पादन होता है और मक्का राजस्थान में सबसे ज़्यादा भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़ में होता है। और मक्का के साथ साथ चित्तौड़गढ़ में अफीम का भी उत्पादन होता है, जिसे काला सोना कहा जाता है। इसके बाद दूसरा जो है जिसका अध्ययन क्या है, वह है फोर्थ बी, जिसे आर्द्र दक्षिणी मैदान की संज्ञा दी गई है। इसमें चार ज़िले आते हैं, उदयपुर, प्रतापगढ़, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। इसका कोई भी ग्राह्य परीक्षण केंद्र नहीं है और साथ ही यह क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कृषि जलवायु खंड है। यहाँ पर मुख्य रूप से माही सुगंधा किस्म का चावल होता है और यहीं पर ही बांसवाड़ा में चावल अनुसंधान केंद्र बनाया गया है और उस चावल अनुसंधान केंद्र के द्वारा दो मक्का की और एक चावल की किस्म का विकास किया गया है, जिसमें चावल की किस्म माही सुगंधा है और मक्का की किस्म माही कंचन और माही धवल है। और आज के पेपर में ही कंप्यूटर अनुदेशक में यह प्रश्न पूछा गया था कि माही कंचन चावल की
के चार जिले आते प्रदेश का भाग है तो वह आर्द्र दक्षिणी मैदान का भाग है। और माही बेसिन के अंतर्गत छप्पन का मैदान, काठल का मैदान और वांगड़ प्रदेश वह इसी कृषि जलवायु खंड में स्थित है। और इसके बाद सबसे अंत में हमने अध्ययन किया था पाँच, आर्द्र दक्षिण पूर्वी मैदान। देखिए आर्द्र दक्षिण पूर्वी मैदान, इसमें राजस्थान के चार ज़िले आते हैं। कौन से आते हैं? कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़, जो कि हाड़ौती के पठार के अंतर्गत है। यानी कि कोटा संभाग जो है वह आर्द्र दक्षिण पूर्वी मैदान कृषि जलवायु खंड का भाग है। इसका यदि ग्राह्य परीक्षण की बात करें तो छतरपुर बूंदी है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है वह सोयाबीन, धनिया, अश्वगंधा, लहसुन और संतरा का, और साथ ही यहाँ पर मालवी किस्म का कपास और गन्ना का भी उत्पादन होता है। और इस क्षेत्र में बारिश जो है वह पैंसठ से एक सौ दस सेमी या उससे भी अधिक होती है, इसलिए यहाँ राजस्थान में सर्वाधिक आर्द्रता वाला कृषि जलवायु खंड कहलाता है। और साथ ही साथ यहाँ पर काली मिट्टी, मध्यम काली मिट्टी या वर्टिसॉल का विस्तार है और काली या मध्यम काली मिट्टी में जल धारण क्षमता सबसे ज़्यादा होती है और इसलिए इस क्षेत्र में नदियाँ बहुत ज़्यादा होने के कारण जल द्वारा मृदा का अपरदन सबसे ज़्यादा होता है। और यह प्रश्न पहले भी कई बार पूछा गया है कि राजस्थान में जल द्वारा मृदा के अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है, तो हाड़ौती का पठार जो चंबल नदी के आसपास है। और इस क्षेत्र में जो है सिंचाई का जो मुख्य साधन है वह मध्यम श्रेणी सिंचाई परियोजना है। और यहाँ की प्रमुख मध्यम श्रेणी सिंचाई परियोजना में गरदड़ा परियोजना जो कि बूंदी में है, तकली परियोजना कोटा में है, लहासी परियोजना बारा में है और राजगढ़ और हथियादेह यह दो भी यहाँ की प्रमुख परियोजनाएँ। तो ये थे हमारे राजस्थान के पूरे दस कृषि जलवायु खंड जिस पर हमने विस्तार से चर्चा की और यहाँ से कैसे।